नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Pandey आपके अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि IIMC का जो भी प्रवेश परीक्षा होने वाला है जून में, उसमें आने वाले संभावित प्रश्नों के बारे में और जानेंगे कि कौन किस प्रकार के प्रश्न उसमें आ सकते हैं और हम किस तरीके से तैयारी करें। दोस्तों, मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, जो भी पेपर को सेट करता है उसके मन के बारे में जानना किसी के बस में बात नहीं रहती। यह जो भी मैं आपको टॉपिक बताऊंगा वो सिर्फ अनुमानित है, संभावित है और ये श्योर आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो इसलिए अगर आपको लगता है कि यही हूबहू प्रश्न आएगा तो आप वीडियो को क्विट कर दीजिए, आप वीडियो मत देखिए। लेकिन अगर आपको एक हिंट लेना है, आपको संभावित या अनुमानित समझ लीजिए, आपको प्रश्नों के बारे में जानना है तो ही आप ये वीडियो देखिए। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि आज सुबह एक बॉलीवुड अभिनेता इरफान खान की मौत हो गई। उनको एक रेयर कैंसर था जिसके चलते उनकी मौत हुई है। उन्नीस सौ सड़सठ में जन्मे इरफान खान ने उन्नीस सौ चौरासी में NSD national school of drama से, जो दिल्ली में है, वहाँ से अभिनय की पढ़ाई की, अभिनय को सीखा और बहुत ही एक अच्छे एक्टर थे। सोशल इशू पर उनकी कई सारी मूवीज जैसे कि मदारी और 24 आवर्स डेडलाइन, इसके साथ ही Paan Singh Tomar, Hindi medium, English medium, इस नाम से कई सारी मूवी आए हैं और उनकी मूवी मुझे पान सिंह तोमर बहुत अच्छी लगी है। तो ये पूरे बॉलीवुड जगत में उनके मृत्यु से बहुत शोक का माहौल है। तो हम हम उनके लिए मौन धारण करें और उनके आते हैं और बात करते हैं कि कौन से प्रश्न आ सकते हैं और किस तरीके से हम जो है तैयारी अपनी कर सकते हैं।
तो अब हम टॉपिक पे लिए काम।
दोस्तों, बात करें अगर 2018-19 या 19 का हिंदी जर्नलिज्म का पेपर देखा जाए तो उसमें नरेंद्र मोदी और नरेंद्र मोदी से जुड़े हुए कई सारे प्रश्न, जो उनकी योजनाओं से या उनकी यात्राओं से जुड़े हुए कई सारे प्रश्न आए हैं, जिससे मैं उससे संबंधित आपको जो है कुछ संभावित प्रश्नों के बारे में पहले बताऊंगा। तो दोस्तों, आप जो है अभी हाल ही में 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाया गया है, तो आप उससे संबंधित आप जो तथ्य हैं, फैक्ट्स हैं, उसको पढ़ लीजिएगा। उसमें एक स्वामित्व योजना के बारे में भी शुरुआत की गई है, आप उसके बारे में भी पढ़ लीजिएगा। और इसके साथ ही देखिए, वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी और ये वीडियो मैं दो भागों में लेकर आऊँगा। आप चाहें तो एक कॉपी पेन लेकर आप जो है प्रश्नों को नोट कर सकते हैं, इसलिए मैं मैं थोड़ा प्रश्न जल्दी जल्दी आपको बताऊंगा और आप कॉपी पेन लेकर प्रश्नों को नोट करिए। इसका एक भाग और आएगा अगर आप कहेंगे तो।
तो दोस्तों स्वामित्व योजना के बारे में आप पढ़ लीजिएगा, पंचायती राज दिवस एवं उसकी थीम क्या थी इस बार उसके बारे में आप देख लीजिएगा। इसके साथ ही आरोग्य सेतु ऐप के बारे में आप जरूर पढ़ लीजिएगा, ये बेहद ज़रूरी है। इसके साथ ही पीएम द्वारा जन कल्याण योजना जो है लाई गई है कोरोना वायरस के चलते गरीबों को राहत प्रदान करने के लिए, उसमें कई सारे टॉपिक हैं, आप उनको ध्यान दे दीजिएगा, ये प्रश्न आने के संभावनाएं हैं। इसके साथ ही आप अटल पेंशन योजना, आयुष्मान भारत योजना, मातृत्व बंधन योजना, पीएम किसान सम्मान निधि जो दो हज़ार रुपये करके किसानों को मिलता है हर चार महीने पे, जो है इसकी तीन किस्त आती है, छः हज़ार रुपये एक राशन कार्ड योजना चल रही है उसके बारे में भी आप पढ़ लीजिएगा।
एक देश वार्षिक।
ये पोर्टेबिलिटी सेवा है कि अगर किसी का राशन कार्ड है तो वो कहीं पर भी राशन ले सकता है। उसके बाद हम बात करें एक उत्पाद एक जिला, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के बारे में भी आप पढ़ लीजिएगा, ये भी आपके लिए अच्छा रहेगा। और अब हम कुछ सुप्रीम कोर्ट के अहम फैसले के बारे में जो है बात करेंगे और केंद्र सरकार जो प्रमुख फैसले की है तो उस पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले तो अयोध्या राम मंदिर फैसले पे जो भी डिसीजन आया है, रामलला विराजमान और निर्मोही अखाड़ा, इसके साथ ही सुन्नी वक्फ बोर्ड में जो भी ज़मीन बांटी गई है, जो उनको हिस्से में आया है, आप उसको पढ़ लीजिएगा, ये भी बहुत ज़रूरी है। इसके साथ ही बात करें दोस्तों तो सीए सिटीजन अमेंडमेंट बिल जो है आपका जो है एनआरसी और एनपीआर के बारे में भी आप जो है पढ़ लीजिएगा। इसके साथ ही मैं कुछ शब्दावली है उसके बारे में मैं आपको बताऊं तो एक ब्लू कॉर्नर नोटिस होता है, रेड कॉर्नर नोटिस होता है, आप उसके बारे में ध्यान दे लीजिएगा थोड़ा। शत्रु संपत्तियां क्या है वो भी देख लीजिएगा। और चलिए अब बात करते हैं पीएम कुसुम का एक विस्तार हुआ है इस बार बजट में, तो आप 2020 के बजट से क्वेश्चन है, पीएम कुसुम योजना है उसका विस्तार हुआ है, तो आप उसके बारे में भी थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट द्वारा कर्नाटक में अयोग्य विधायकों पर जो सत्रह बागी विधायक थे जो है कांग्रेस और जेडीएस के, उनको अयोग्य घोषित कर दिया है, तो उसके बारे में भी आप ध्यान दे लीजिएगा। इसके बाद वहाँ पर सरकार गिर गई थी और इस समय कर्नाटक में B S Yediyurappa BJP government की जो है सरकार है। इसके अलावा बात करें तो अब जो है आरटीआई के दायरे में आपका जो है सुप्रीम कोर्ट का दफ्तर, चीफ जस्टिस का दफ्तर आएगा, उस पर भी आप ध्यान दे लीजिएगा। 2020 का ओलंपिक आपसे बताया तो 2020 का ओलंपिक गेम जो है वो रद्द हो गया है, जो जापान के टोक्यो में होने वाला था, तो आप उस पर भी थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। मुंबई में डांस बार पुनः चलाने की अनुमति मिल गई है सशर्त कि वहाँ पर जो है डांस बार तो चला सकते हैं, लेकिन कुछ शर्तों को रखा गया है कि आप वहाँ पे नोट नहीं उड़ा सकते। ऐसे ही तमाम चीज़ें हैं जिसको आपको पढ़ने की बहुत ज़रूरत है। महाराष्ट्र सरकार में गठन पर जो भी विवाद चल रहा था, शिवसेना बीजेपी, शिवसेना कांग्रेस जो भी उलट फेर हुआ था वो आप सब जानते ही हो, तो उसके बारे में भी पढ़ लीजिएगा। एक देश एक चुनाव के बारे में जो है योजना चल रही है काफ़ी टाइम से, राज्यों की सहमति के बाद जो है इसे लागू किया जा सकता है, तो इसके बारे में भी पढ़ना बहुत जरूरी है। इसके अलावा बात करूँ तो राफेल डील पर जो एक फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट द्वारा, उस पर आप पढ़ लीजिएगा। तेजस विमान के बारे में थोड़ा सा देख लीजिएगा। इस बार मिग 27 विमान जो है रिटायर कर दिया गया है, काफ़ी टाइम से जो है ये हमारे वायुसेना के बेड़े में शामिल था, लेकिन काफ़ी पुराना होने के साथ जो है इसको रिटायर कर दिया। कारण ये था कि ये शायद 2016 में ही रिटायर हो जाता, लेकिन हमारे पास नए विमानों की खेप नहीं थी, इसलिए इसको जो है अभी रिटायर किया गया है 2019 या 20 में। इसको भी आप थोड़ा देख लीजिएगा। इसके बाद इसके अलावा बात करूँ तो सबरीमाला मंदिर विवाद, उस पर आपको पढ़ने की ज़रूरत है। संविधान का अनुच्छेद 131 के बारे में आप देख लीजिएगा। केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच जब असहमति होती है कि या केंद्र सरकार दो राज्यों के बीच में असहमति होती है, किसी बात को लेकर विवाद होता है, तो उस पर जो है सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला करती है, तो संविधान का अनुच्छेद 131 आपको पढ़ना है। निजी ट्रेन तेजस चलाई गई है, आप उसके बारे में अपनी राय देख लीजिएगा। और 100 मार्गों पर जो है लगभग 150 से अधिक ट्रेनों को निजी भागीदारी के तहत उसको चलाने का फैसला किया गया है 50% पे, तो उसका जो है नीलामी होता है और उसके बाद जो भी ऑनर होते हैं वो ट्रेन को चलवाते हैं। तो लेकिन इसमें जो है जन जन जनता के लिए इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, उनको बेहतर सुविधाएं मिलेंगी इसमें। हालांकि थोड़ा सा किराया महंगा हो सकता है, लेकिन उनको जो है तय समय के भीतर पहुंचाया जाएगा। जैसा कि आप तेजस ट्रेन जो अभी चल रही है आप देख सकते हैं, वहाँ पे ट्रेन अगर लेट होती है तो यात्रियों को सौ रुपये प्रति घंटे के हिसाब से आ, शायद फाइन भी मिलता है उसको जो है। तो इसके अलावा बात करें तो महत्वपूर्ण व्यक्तियों की कुछ जो है निधन हो गई थी 2019 से लेके अभी तक, तो आप उसको भी ध्यान दे लीजिएगा। तो ये भी पेपर में आने के संभावनाएं हैं, जिसमें आप जो है अरुण जेटली जी हैं वित्त मंत्री, उनके बारे में आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, फैक्ट्स इकट्ठा कर लीजिएगा। और वित्त मंत्री थे सुषमा स्वराज, विदेशी विदेश मंत्रालय में थी, उनके बारे में बहुत ही अच्छी जो है आपकी राजनेता थी। इसके अलावा बात करें तो नामवर सिंह जो लेखक हैं, ये भी काफ़ी फेमस प्रसिद्ध रहे हैं, इनके बारे में भी आप पढ़ लीजिएगा। मोहन पर्रिकर के बारे में भी आप ध्यान दे लीजिएगा, थोड़ा सा फैक्ट्स इकट्ठा कर लीजिएगा। हालांकि मोहन पर्रिकर के बारे में तो जो है सवाल शायद पुराना हो चुका है, तो इसमें थोड़ा सा कम वो है। और इसके अलावा शीला दीक्षित के बारे में आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। शीला दीक्षित, नीलम शर्मा जो है दूरदर्शन की प्रथम न्यूज एंकर थी और उनकी उनका निधन हो गया है, तो उसके बारे में आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण जो है और भारत रत्न से सम्मानित जो है जो भी नाम है जिनमें भी मिला है ये सम्मान, उनके बारे में आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा।
क्योंकि इनमें में से किसी भी व्यक्ति के बारे में आपको प्रश्न लिखने को आ सकता है, उनके बारे में कुछ दस लाइन लिखने को आ सकता है। जैसा कि आपने जो है प्रश्नों की प्रकृति में देखा है कि किस तरीके से उसमें प्रश्न आ, आता है। हालांकि मैं समझ रहा हूँ कि प्रश्न ज़्यादा हो रहे हैं तो आपको वो हो रहा होगा, लेकिन क्या IMC अगर आपको क्लियर करना है तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा। इसके अलावा बात करें कि मई में जब प्रधानमंत्री मोदी की शपथ समारोह थी तो उसमें कई बिम्स्टेक के कई राजनेता, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री कई देशों के उसमें शामिल हुए थे, तो उस पर भी आप थोड़ा सा गौर कर लीजिएगा। हालांकि मई की बात है तो प्रश्न कम आने की संभावना है, लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा। दीदारे ताज में हमारे डोनाल्ड ट्रंप जो है अमेरिका के राष्ट्रपति आए हुए थे, जो नमस्ते नमस्ते ट्रंप करके कार्यक्रम हुआ था आपका जो है साबरमती मोटेरा स्टेडियम में कार्यक्रम हुआ था, तो आप उस पर जो है थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा। उसके उनके साथ उनकी पत्नी मेलानिया और उनकी बेटी इवंका ट्रंप और दामाद भी आए थे, जो दीदारे ताज आगरा में जो है ताजमहल को देखे थे। नितिन शर्मा करके गाइड थे जिन्होंने उनको जो है गाइड किया था। तो इसके इसमें जो है आगरा को बहुत अच्छी तरीके से सजाया गया था, उनके सुरक्षा व्यवस्था में काफ़ी सारे इंतजाम किए गए थे, तो उसको भी आपको पढ़ना ज़रूरी होगा। इसके साथ ही गणतंत्र गणतंत्र दिवस पे इस बार जो है जीएल बोल्सोनारो जो है, जो ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं, वो हमारे मुख्य अतिथि के तौर पे शामिल हुए थे। आप उनके बारे में भी पढ़ लीजिएगा। दोस्तों देखिए, एक एक भाग मैं इस इस भाग में और लेके आऊँगा अनुमानित प्रश्नों में या संभावित प्रश्नों में। तो अभी मैं वीडियो को यहीं पे समाप्त करूँगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जा रही है। तो अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वीडियो को लाइक करिए। आपका प्यार और सपोर्ट हमें मिलता रहे।